नमस्कार दोस्तों, Competition Community के YouTube channel में एक बार फिर से आपका स्वागत है और मैं हूं आकाश सिंह। आज इस वीडियो के माध्यम से एक नए प्रोग्राम की मैं शुरुआत करने जा रहा हूं। स्क्रीन पर लिखे हुए कंटेंट से आपको समझ में आ गया होगा कि यह प्रोग्राम आधारित होगा current affairs पर, economy current affair, more specifically अर्थव्यवस्था विषय पर आधारित करंट अफेयर हम डील करेंगे इस प्रोग्राम में, जिसके अंतर्गत नेशनल एंड इंटरनेशनल, राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर के महत्वपूर्ण आर्थिक घटनाक्रम गतिविधि को हम डिस्कस करेंगे। कब कब ये वीडियो आपके सामने आएगा? तो वीकली आएगा, अर्थात पूरे सप्ताह के इंपॉर्टेंट टॉपिक को, इकोनॉमी बेस्ड इंपॉर्टेंट टॉपिक को वीडियो के माध्यम से हमारे YouTube channel में आप तक पहुंचा दिया जाएगा। किस तरह का अप्रोच हम फॉलो करेंगे टॉपिक को डील करते समय? तो सबसे पहले हम टॉपिक का सिलेक्शन या फिर टॉपिक का चुनाव इस आधार पर करेंगे कि ये हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है कि नहीं। अर्थात सभी प्रकार के इकोनॉमिक करंट अफेयर पर हम बात नहीं करेंगे, सिर्फ उसी पर बात करेंगे जो हमारे exam point of view important है। दूसरी बात, जब हम टॉपिक का सिलेक्शन कर लेंगे उसके बाद उसे डील किस तरह से करेंगे, तो हम टॉपिक को डील करते समय उसकी प्रीलिम्स में क्या उपयोगिता होगी उस पर बात करेंगे। अर्थात ये टॉपिक पढ़ते समय प्रीलिम्स में किस तरह से आपको ये सहयोग करेगा ये टॉपिक, ये हम बात करेंगे, और मेंस में इसकी यूटिलिटी क्या है ये भी हम देखेंगे। और आसान शब्दों में मैं कह दूं तो हम टॉपिक को डील करते समय इंटीग्रेटेड अप्रोच का पालन करेंगे, जिसमें टॉपिक के प्रीलिम्स में क्या यूटिलिटी है, मेंस में क्या यूटिलिटी है, इन दोनों को एक साथ ही देखते हुए आगे बढ़ेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, बाकी सारी बातें वीडियो के साथ साथ में होते रहेंगी। सबसे पहले इंट्रोडक्शन, कौन कौन सा टॉपिक हम इस वीडियो में कवर करेंगे। सबसे पहला, मेरी पॉलिसी मेरे हाथ योजना पर हम बात करेंगे, जो कि किसके अंतर्गत लाया गया योजना है, तो वह प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंतर्गत आरंभ की गई योजना है ये, मेरी पॉलिसी मेरे हाथ। उसके बाद भारत और संयुक्त अरब अमीरात के बीच जो व्यापक व्यापार समझौता हुआ है उस पर हम बात करेंगे। संयुक्त अरब अमीरात अर्थात यूनाइटेड अरब एमिराट्स, ठीक है। भारत में नेपाल की एकीकृत भुगतान इंटरफेस यू पी आई अर्थात यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस प्रणाली का प्रयोग, तो नेपाल में जो यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस है, यू पी आई है इंडिया का, उसका प्रयोग किया जाना तय किया गया है, उस पर भी हम बात करेंगे। उसके बाद हम देखेंगे कि मूडीज ने, जो कि एक रेटिंग एजेंसी है, भारत के विकास दर ग्रोथ रेट को बढ़ाकर नौ पॉइंट पाँच परसेंटेज किया है, अनुमान लगाया है। तो मूडीज ने भारत की विकास दर के अनुमान को बढ़ाकर नौ पॉइंट पाँच परसेंटेज किया है, इस पर भी हम बात करेंगे और देखेंगे कि आखिर मूडीज ने ऐसा क्यों किया है। उसके बाद भारत का विदेशी मुद्रा भंडार छह सौ बत्तीस दशमलव नौ पाँच अरब डॉलर पर पहुंचा, इस पर हम बात करेंगे। विदेशी मुद्रा भंडार अर्थात फॉरेक्स रिजर्व। तो ये जो करंट अफेयर है, ये जो जितने पार्ट हमने कवर किए हैं ये कब से कब तक हैं, तो ये इक्कीस फरवरी से एक मार्च तक के करंट अफेयर हैं। क्लियर है? तो इक्कीस फरवरी से एक मार्च तक के करंट अफेयर को इस वीडियो में मैं कवर करूंगा, जिसमें मुख्यतः ये पांच इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं। चलिए, तो सबसे पहले हम प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंतर्गत मेरी पॉलिसी मेरे हाथ योजना पर बात करेंगे, लेकिन उसके पहले एक विशेष सूचना सूचना ये है कि छह मार्च दो हज़ार बाईस को हमारे Raipur ब्रांच में टाइम बारह बजे एक मेगा सेमिनार है, जिसमें हम छात्रों को cgpsc एग्जामिनेशन के बारे में कुछ मार्गदर्शन प्रदान करेंगे। किस पर आधारित मार्गदर्शन होगा? सबसे पहले तो यही देखेंगे कि अभी जो बदलता हुआ पैटर्न है एग्जाम का, cgpsc का, वो कितना मुश्किल है पार करना या फिर कितना आसान है पार करना, और मुश्किल से आसान तक का सफ़र किस तरह से तय किया जा सकता है, अर्थात रणनीति क्या होगी, किस तरह की तैयारी होगी कि इस बदलते हुए पैटर्न्स को हम इजीली क्रॉस कर जाएं या उससे हम लड़ पाएं, एग्ज़ाम निकाल पाएं। Raipur सेंटर पर बारह बजे छह मार्च दो हज़ार बाईस बिल्कुल आप लोग पहुंच सकते हैं। फ्री रजिस्ट्रेशन के लिए आप दिए गए इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं। एड्रेस क्या है? Chaubey colony Raipur, south avenue plaza, दूसरा और तीसरा फ्लोर। चलिए, इस जानकारी के बाद अब हम आते हैं सीधे मुद्दे पर। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना मेरी पॉलिसी मेरे हाथ का आरंभ। उपयोगिता सबसे पहले मेंस पर। मेंस पर इस टॉपिक की क्या उपयोगिता है? तो मेंस में प्रश्न पत्र दो में भाग एक अर्थात निबंध में अंतरराष्ट्रीय एवं राष्ट्रीय स्तर के मुद्दे। तो देखिए, ऐसे जो भी मुद्दे होंगे वह निबंध के लिए तो इंपॉर्टेंट होंगे, क्योंकि डायरेक्ट इनसे निबंध तो नहीं पूछेगा, ऐसी संभावना तो कम है। लेकिन हाँ, कुछ ऐसे निबंध जरूर पूछे जा सकते हैं जिसके कंटेंट को लिखते समय हम इन सारे कंटेंट का उपयोग कर सकते हैं। जैसे प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के बारे में आप तब तब लिख सकते हैं जब जब आप कोई एक ऐसा एसे लिख रहे हैं जिसमें कृषकों के बारे में बात हो रही हो, कृषकों की आय के बारे में बात हो रही हो, कृषकों के विकास के बारे में बात हो रही हो, उनके आय में वृद्धि या स्थिरता या उनकी आय दुगनी करने की बात हो रही हो। ऐसे स्थलों पर, ऐसे मौकों पर आप प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के बारे में लिख सकते हैं। तो उस नज़रिए से देखें, डायरेक्ट ऐसा एसे में आना थोड़ा सा मुश्किल है कि बताओ प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना ने किस प्रकार से किसानों की आय को स्थिर किया है, ये थोड़ा सा मुश्किल है। लेकिन हाँ, कृषकों पर निबंध आना स्वाभाविक है, अनुमानित है, संभावित है, जिसमें आप ये सारी चीज़ लिख सकते हैं। चलिए समझते हैं ये क्या है मेरी पॉलिसी मेरे हाथ योजना। सातवें वर्ष में प्रवेश करने के अवसर पर, छह वर्ष पूर्ण हो गया ये प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना को, तो सातवें वर्ष में प्रवेश करने के अवसर पर इस योजना को लागू करने वाले सभी राज्यों में किसानों को मेरी पॉलिसी मेरे हाथ के लिए फसल बीमा पॉलिसी प्रदान करने के लिए डोर टू डोर वितरण अभियान शुरू किया जाएगा। मतलब कि किसानों के घरों तक जाकर इन्हें फसल बीमा पॉलिसी प्रदान की जाएगी। क्लियर है? क्यों प्रदान की जाएगी, उसका कुछ उद्देश्य भी होना चाहिए। उद्देश्य क्या है? उद्देश्य यह है कि यह सुनिश्चित करना कि सभी किसान P M F B I के तहत अपनी नीतियों, भूमि अभिलेखों, दावे की प्रक्रिया और शिकायत निवारण, रिग्रेसल, जो आपका ग्रीवेंसेस रिग्रेसल है, उसके बारे में संपूर्ण जानकारी से अच्छी तरह अवगत हैं। यह सुनिश्चित करना, डोर टू डोर जाएंगे और उन्हें ये फसल बीमा पॉलिसी दी जाएगी और ये सुनिश्चित किया जाएगा कि आपको पता है ना, सारी जानकारी आपको पता है कि आपकी शिकायत का निवारण कैसे होगा, दावे के लिए आप क्या प्रक्रिया फॉलो कर सकते हैं, आपके भूमि अभिलेख आपको किस तरह से मिल सकते हैं, ये सब आपको जानकारी है कि नहीं, और नहीं है तो आपको अब जानकारी दे देते हैं। तो ये सुनिश्चित करना ये उद्देश्य है। ठीक है, तो मेंस में एक उपयोगिता तो निबंध की है, दूसरी उपयोगिता क्या है, भारत के भूगोल विषय की। प्रश्न पत्र पांच भाग दो भारत का भूगोल विषय, उसमें आप एक टॉपिक देखेंगे, कृषि की समस्याएं एवं नियोजन। तो कृषि की समस्या एक बहुत बड़ी ये है, कृषि की बोले या कृषकों की बोले दोनों एक ही बात है, क्योंकि दोनों एक दूसरे से अलग नहीं है। कृषकों की आय एक बहुत बड़ी समस्या है जो कि अंतिम रूप में कृषि की समस्या में तब्दील हो जाती है। कृषकों की आय नहीं होने से उनमें कर्ज का भार पड़ता है, जो कई जगहों पर आत्महत्या जैसे प्रकरणों के परिणाम स्वरूप हमारे सामने आता है। इसलिए सरकारों के, चाहे वो राज्य सरकार हो चाहे केंद्र सरकार हो, उनके प्राथमिकता में किसानों की आय को बढ़ाना, वृद्धि करना हमेशा प्राथमिकता में रहता है और उसके लिए सरकारें अलग अलग प्रकार की योजना भी चलाती हैं। तो ये जो नियोजन है, तो भाई कृषि की समस्याएं पर आप कैसे लिखेंगे, किसानों की या किस नज़रिए से आप देखेंगे, तो किसानों की आय में समस्या होती है और उस समस्या से निपटने के लिए ये नियोजन लाया गया है, जो कि है एक बीमा आधारित नियोजन।
चलिए, मेंस में तो बात हो गई, अब जरा प्रीलिम्स की उपयोगिता देख लेते हैं। क्वेश्चन किस तरह से पूछा जा सकता है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की शुरुआत कब और कहां से हुई? पी एस सी में बहुत इस तरह का पैटर्न पूछा जाता है, पैटर्न फॉलो किया जाता है इस तरह के क्वेश्चन का, जिसमें कहां से और कब कौन सी योजना शुरू हुई और इस तरह से ये डेट दे दिया जाता है और साथ ही साथ स्थानों के नाम भी दिए जाते हैं। चलिए, एक क्वेश्चन क्या है कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना अंतर्गत किसानों को खरीफ और रबी फसलों के लिए क्रमशः कितना प्रीमियम भुगतान करना होता है? ये यहाँ पर ऑप्शन है। अब इस कंटेंट पर तो हमने इसका उत्तर तो देखा नहीं, तो जाहिर सी बात है कि अब हम आगे के कंटेंट में जो डिस्कस करेंगे वहाँ इसका उत्तर मिल जाएगा। जैसे कि पहले क्वेश्चन का उत्तर ये अब आपको मिलने वाला है, ये रहा आपके स्क्रीन में। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के बारे में इस योजना की घोषणा अठारह फरवरी दो हज़ार सोलह को मध्य प्रदेश के सीहोर में की गई थी। तो चलिए उत्तर देखते हैं। अठारह फरवरी दो हज़ार सोलह को इस योजना की शुरुआत की गई। कहां से की गई, किस स्थान से? तो सीहोर नामक स्थान, और कहां पर है ये? मध्य प्रदेश में। ठीक है। खराब मौसमी परिघटनाओं के कारण फसलों को होने वाले नुकसान के लिए बीमा सुरक्षा प्रदान की जाती है इस योजना के अंतर्गत। ठीक है, मान लेते हैं कि मौसम खराब होने की वजह से अगर फसल खराब हो जाए तो किसानों की लागत तो पूरी डूब जाएगी। तो इस प्रकार की समस्या से बचने के लिए किसान अपने फसलों की बीमा करवाते हैं, ताकि अगर किसी प्रकार का नुकसान हो जाए तो उनका लागत डूबे ना, उन्हें पैसा मिल जाए बीमा के तरफ से, बीमा कंपनी की तरफ से, इंश्योरेंस कंपनी की तरफ से। तो जाहिर सी बात है कि जब भी बीमा किया जाएगा तो कुछ प्रीमियम पे किया जाएगा। तो प्रीमियम जो पे किया जाता है वो कितना सरकार के द्वारा और कुछ किसानों के द्वारा तय किया जाता है, पे किया जाता है। चलिए आगे वो सारी चीज़ें आ जाएंगी, साथ साथ में समझते हैं। इस योजना में पूर्ववर्ती राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना और संशोधित राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना का विलय कर दिया गया है। Not so important point. अब आप बोलेंगे कि सर आपने लिखा है फिर कहते हैं not so important point, तो भाई जो पॉइंट इंपॉर्टेंट नहीं है वो पहचानना भी मैं आपको सिखा रहा हूँ। ज़रूरी नहीं कि हर कंटेंट को यहाँ पर लिख दिया जाए और उसे आप इंपॉर्टेंट बोलकर पढ़ते जाएं। आपको लिखे हुए कंटेंट में से भी सबसे इंपॉर्टेंट वाला चूज करना आना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रीमियम में। इस योजना के तहत सभी रबी फसलों के लिए किसानों को प्रीमियम का डेढ़ प्रतिशत, रबी फसल के लिए कितना? डेढ़ प्रतिशत।
खरीफ फसल के लिए कितना? दो प्रतिशत। और शेष राशि का भुगतान राज्य और केंद्र सरकार द्वारा किया जाता है। तो रबी के लिए डेढ़ परसेंट प्रीमियम और खरीफ के लिए दो परसेंट प्रीमियम किसान पे करेंगे और बाकी केंद्र और राज्य सरकारों द्वारा पे किया जाएगा। वार्षिक वाणिज्यिक, कॉमर्शियल और बागवानी फसलों के मामले में किसानों के लिए पाँच प्रतिशत प्रीमियम दर निर्धारित है। ठीक है, तो रबी के लिए डेढ़ प्रतिशत, खरीफ के लिए दो प्रतिशत और कॉमर्शियल क्रॉप्स के लिए पाँच प्रतिशत। उत्तर देखते हैं। खरीफ और रबी क्रमशः, तो खरीफ के लिए कितना था? दो प्रतिशत और रबी के लिए कितना था? डेढ़ प्रतिशत। तो ये हो गई बात इस टॉपिक की प्रीलिम्स में किस तरह से आपके लिए ये सहायक होगा। तो इस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं प्रीलिम्स में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब एक मेंस आधारित क्वेश्चन, कृषि समस्याओं के निवारण हेतु प्रारंभ की गई प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के उद्देश्य तथा उपलब्धियों को लिखिए। अब डायरेक्ट ऐसा क्वेश्चन आएगा या फिर ऐसा भी हो सकता है कि एसे में आप लिख रहे हैं कोई कंटेंट और वहां पर आप इस कंटेंट का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि आपने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का जिक्र कर दिया एसे में, अब आप चाहते हैं कि इस योजना की उपलब्धि भी आप आंकड़ों के साथ साथ में वहां पर पेश कर दें, लिख दें। ठीक है, चलिए बारी बारी से समझते हैं। सबसे पहले उद्देश्य देखते हैं। प्राकृतिक आपदाओं, कीटों और रोगों के परिणाम स्वरूप अधिसूचित फसलों में से किसी भी फसल के नष्ट होने की स्थिति में किसानों को बीमा कवरेज और वित्तीय सहायता प्रदान किया जाएगा ताकि उन्हें नुकसान ना हो। खेती में निरंतरता सुनिश्चित करने के लिए किसानों की आय को स्थिर करना। मान लेते हैं किसान ने फसल उगाया और कीटों के वजह से, रोगों की वजह से फसल बर्बाद हो गई। किसान की तो आय जो हो सकती थी लाभ के रूप में वो तो होगी नहीं, दूसरी तरफ से जो लागत था वो भी डूब गया। तो अब अगले बार या अगले साल या जो भी आ, सीजन आएगा जहां पर फसल उगाना है, तो क्या किसान ऐसा कर पाएगा? उसके पास तो पैसे ही नहीं है, तो कृषि में निरंतरता नहीं रहेगी। ठीक है, तो इसलिए इस निरंतरता को सुनिश्चित भी किया जाएगा इस योजना के तहत, इस बीमा योजना के तहत किसानों की आय को स्थिर करके। चलिए, किसानों को नवीन और आधुनिक कृषि पद्धतियों को अपनाने के लिए प्रोत्साहित करना भी इसका उद्देश्य है। ध्यान रखिएगा, जब भी बात होगी कि बीमा योजना की तो हम यही सोचते हैं कि उसके प्रीमियम पे करेंगे, फसल नष्ट होगा, सरकार पैसा देगी, लेकिन उसके अलग अलग उद्देश्य भी हैं। ठीक है, जिसमें से एक ये है कि नए और आधुनिक कृषि पद्धतियों को अपनाने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा कृषकों को। आगे बढ़ते हैं, कृषि क्षेत्र को ऋण का प्रवाह, कृषि क्षेत्र में ऋण का प्रवाह सुनिश्चित करना। ऋण का प्रवाह वहीं होता है जहां से ऋण वापस आने की सुनिश्चितता होती है। ठीक है, इस बात के आधार पर आप इस कृषि क्षेत्र में ऋण के प्रवाह को सुनिश्चित करना स्टेटमेंट को अच्छे से समझ सकते हैं। अब इसके प्रदर्शन पर बात करते हैं, इसकी उपलब्धि पर बात करते हैं कि क्या क्या इसकी उपलब्धियां रही हैं, उपलब्धियां। ठीक है, अभी तक मतलब छह साल कंप्लीट हो गए हैं, छह साल तक क्या कहानी है अब तक इस योजना के तहत ध्यान दीजिएगा, उनतीस दशमलव एक छह करोड़ से अधिक किसानों के आवेदनों का बीमा किया गया है, जो सालाना कितना है, पाँच पॉइंट पाँच करोड़। तो हर साल पाँच दशमलव पाँच करोड़ किसानों के आवेदनों का बीमाकरण कर दिया गया है। पांच वर्षों की अवधि में आठ दशमलव तीन करोड़ से अधिक किसानों के आवेदनों ने इस योजना का लाभ उठाया है। ठीक है, उनतीस करोड़ के आवेदन स्वीकार कर दिए गए हैं और आठ दशमलव तीन करोड़ किसानों को लाभ मिल चुका है। इसके अलावा बीस हजार करोड़ रुपयों की किसानों की हिस्सेदारी के एवज में पंचानवे हजार करोड़ रुपए के दावों का भुगतान किया गया है, जिसमें किसानों का योगदान कितना था, बीस हजार करोड़, लेकिन भुगतान कितने दावों का कर दिया गया, कितने रुपए के दावों का, पंचानवे हजार का कर दिया गया है। ठीक है, तो ये इसकी उपलब्धि है इस योजना की। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले करंट इवेंट पर चलते हैं। भारत और संयुक्त अरब अमीरात के मध्य व्यापक व्यापार समझौता। सबसे पहले उपयोगिता मेंस की निबंध में अंतर्राष्ट्रीय एवं राष्ट्रीय स्तर के मुद्दे पर आ सकता है और ये निबंध हमने एक फ्रेम कर रखा है। बहुत अच्छा लगेगा हमें अगर आप इस टॉपिक पर या इस थीम पर बेस्ड कोई निबंध लिखकर हम तक पहुंचा दें। ठीक है, प्रश्न पत्र सात में अंतर्राष्ट्रीय संगठन है भाग दो में, और उसमें एक टॉपिक है द्विपक्षीय एवं क्षेत्रीय समूह। ठीक है, तो द्विपक्षीय समझौता है ये, तो इसलिए ये पेपर सेवन पार्ट टू के अंतर्गत भी इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रीलिम्स में भारत के शीर्ष व्यापारी भागीदार देशों का सही अवरोही क्रम चुने, डिसेंडिंग ऑर्डर, जिसके साथ सबसे ज़्यादा व्यापार हम करते हैं वो सबसे पहले नंबर पर होगा और फिर उससे कम वाला, फिर उससे कम वाला, ऐसा हमको एक सीक्वेंस चुनना है। निम्नलिखित कथनों में से सही कथन चुने। अगला क्वेश्चन, भारत एवं यू ए ई के मध्य वर्तमान में सौ बिलियन डॉलर का व्यापार है। भारत यू ए ई के साथ व्यापार अधिशेष की स्थिति पर है। व्यापार अधिशेष अर्थात ट्रेड सरप्लस। ट्रेड सरप्लस कब होगा? जब हम निर्यात आयात की तुलना में अधिक करेंगे। तो निर्यात अर्थात पॉजिटिव मनी वैल्यू, आयात अर्थात नेगेटिव मनी वैल्यू। इसे डिटेल में किसे पॉजिटिव के लिखे, इसे नेगेटिव के लिखे, इसके लिए आपको बैलेंस ऑफ पेमेंट वाला वीडियो मेरा देखना होगा। तो नेट वैल्यू कितना कैसी आएगी, पॉजिटिव आएगी। तो पॉजिटिव अगर आएगी तो ऐसी स्थिति को कहा जाता है ट्रेड सरप्लस कंडीशन। ठीक है, अब टॉपिक हम डील करते हैं। टॉपिक डील करते हुए हम इस क्वेश्चन का आंसर भी खोज निकालेंगे। चलिए समझते हैं। भारत और संयुक्त अरब अमीरात ने एक व्यापक व्याप, आर्थिक व्यापार समझौता पर हस्ताक्षर किया है, जिसे क्या कहते हैं, CEPA, comprehensive economic partnership agreement. इसके अनुसार ये जो हस्ताक्षर किए गए हैं इसके अनुसार क्या है, भारत के नब्बे परसेंट निर्यात की संयुक्त अरब अमीरात तक शुल्क मुक्त पहुंच प्राप्त होगी। इसका क्या तात्पर्य है? इसका तात्पर्य यह है कि जो वस्तु हम एक्सपोर्ट करेंगे और वो यूनाइटेड अरब अमीरात में जाएगा तो वो वहाँ पर शुल्क उस पर नहीं लगाया जाएगा। मतलब कि अगर हम यहाँ से कोई प्रोडक्ट भेजते हैं और वो किसी कंट्री के द्वारा उस पर अगर शुल्क ज़्यादा, ड्यूटी ज़्यादा लगाया जाएगा तो वो प्रोडक्ट वहाँ की मार्केट के लिए महंगा हो जाएगा, और अगर वो प्रोडक्ट वहाँ की मार्केट के लिए महंगा हो जाएगा तो उसकी डिमांड नहीं होगी और प्रोडक्ट को वो लोग यूज़ नहीं करेंगे, कंजप्शन नहीं होगा, तो हमारा एक्सपोर्ट दिक्कत में आएगा। ठीक है, तो इसलिए ऐसे जो हस्ताक्षर होते हैं, एग्रीमेंट होते हैं, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं एक्सपोर्ट सेक्टर के लिए। क्या कहा है, भारत के नब्बे परसेंट निर्यात की संयुक्त अरब अमीरात तक शुल्क मुक्त पहुंच प्राप्त होगी। ठीक है, इसलिए ये जो समझौता है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या क्या रहेगा, निर्यात में वस्तुएं हैं, सेवाएं हैं और डिजिटल व्यापार भी शामिल होंगे। सिर्फ वस्तु नहीं, सेवाएं और डिजिटल व्यापार भी। सेवाओं के अंदर क्या आता है, एजुकेशन भी, ठीक है, टूरिज्म, एजुकेशन, मेडिकल, ये सारी चीज़ सेवाएं के अंतर्गत आता है। लाभ क्या होगा जरा देखते हैं। यह द्विपक्षीय व्यापार भारत का पहला और एक दशक में किसी भी देश के साथ पहला व्यापार व्यापक व्यापार समझौता है। ठीक है, यह द्विपक्षीय व्यापार समझौता इस क्षेत्र में भारत का पहला और एक दशक में किसी भी देश के साथ पहला व्यापार व्यापक व्यापार समझौता है। ठीक है, सेपा से लगभग छब्बीस बिलियन डॉलर मूल्य के भारतीय उत्पादों को लाभ होने की संभावना है। कितने वस्तुओं या मॉनेटरी वैल्यू क्या है, छब्बीस बिलियन डॉलर मूल्य के भारतीय उत्पादों को। इन उत्पादों पर वर्तमान में संयुक्त अरब अमीरात द्वारा पाँच परसेंट आयात शुल्क लगाया जाता है, जो कि अब शुल्क मुक्त हो जाएगा। यू ए ई अमेरिका और चीन के बाद भारत का तीसरा सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार देश है। तो हमारा ये आंसर आ गया। कौन कौन सा देश है, अमेरिका और चीन, फिर है यू ए ई। तो अमेरिका चीन और फिर यू ए ई। सबसे ज़्यादा व्यापार हम करते हैं यू एस ए के साथ, फिर चीन के साथ और फिर यू ए ई के साथ। तो सीक्वेंस आप याद रखेंगे, प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए दूसरे क्वेश्चन का आंसर भी तो खोजना है। इस सेपा से आगामी पाँच वर्षों में द्विपक्षीय व्यापार में मौजूदा साठ बिलियन से सौ बिलियन डॉलर तक वृद्धि होने की संभावना है। मतलब मौजूदा कितना व्यापार है तो साठ बिलियन डॉलर, कितना होने की संभावना है सौ बिलियन डॉलर। तो हमारा दूसरा आंसर भी आ गया, एक स्टेटमेंट वाला था ना ये। भारत एवं यू ए ई के मध्य वर्तमान में सौ बिलियन डॉलर का व्यापार है, तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया। क्यों? क्योंकि कितना है साठ बिलियन डॉलर। चलिए दूसरा स्टेटमेंट भी हम देखते हैं। यहां पर हम देखते हैं लगभग दो हज़ार अठारह उन्नीस में साठ बिलियन डॉलर का व्यापार था और अप्रैल दिसंबर इक्कीस बाईस में भी साठ बिलियन डॉलर का व्यापार है। ठीक है, जिसमें ये जो ब्लू वाला पार्ट है ये एक्सपोर्ट को शो करता है, रेड वाला पार्ट शो करता है इंपोर्ट को। तो इंपोर्ट हम कंपैरेटिवली एक्सपोर्ट से ज़्यादा कर रहे हैं, इसलिए हमारे सामने ये नेगेटिव वैल्यू आता है और ये सरप्लस नहीं बल्कि डेफिसिट या घाटे की स्थिति को दर्शाता है। तो यू ए ई के साथ हम व्यापार घाटा वाली स्थिति पर हैं। भारत एवं यू ए ई के साथ व्यापार अधिशेष की स्थिति में है, तो ये स्टेटमेंट भी गलत है, व्यापार घाटा की स्थिति में है। तो कौन सा कथन सही है? कोई भी नहीं, ना तो एक और ना तो दो। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेपाल में भारत की एकीकृत भुगतान इंटरफेस प्रणाली का प्रयोग, उपयोगिता निबंध में, और दूसरा अप्लाइड एवं व्यवहारिक विज्ञान, आर्थिक वृद्धि हेतु सॉफ्टवेयर का विकास, पेपर फोर पार्ट थ्री में ये टॉपिक आपको दिखेगा कि सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल कैसे किया जाता है, उसका विकास कैसे किया जा रहा है आर्थिक वृद्धि के लिए। तो ये जो यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस है, ये यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस एक तरह से भारत को डिजिटलाइज्ड करने का उपकरण है। और जब कंट्री डिजिटलाइज्ड होगी उसमें ट्रांसपेरेंसी आएगी, और ट्रांसपेरेंसी आएगी तो हर चीज़ काफ़ी फास्ट तरीके से, ट्रांसपेरेंट पारदर्शिता से हमारे सामने होंगे। फास्ट भी प्रोसेस होगा, और फास्ट प्रोसेस अगर होगा तो इकोनॉमिक ग्रोथ जो प्रोसेस लेंदी होने की वजह से रुक जाता था वह नहीं रुकेगा। ठीक है, उस नज़रिए से आप इस टॉपिक को देख सकते हैं। चलिए समझते हैं इस टॉपिक में क्वेश्चंस भी हैं, साथ में डील करते चलेंगे। भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम, National Payment Corporation of India, R B I के अंतर्गत ही एक इंस्टीट्यूट ये निगम आता है। घोषणा की गई, इसके इसके द्वारा एक घोषणा की गई और ये घोषणा क्या था कि नेपाल जो कि हमारा एक पड़ोसी देश है, वह पहला देश बन गया, पहला विदेशी देश बन गया जिसने भारत का यू पी आई सिस्टम प्रणाली अपने देश में लागू किया है। तो पहला क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है, पहला विदेशी देश जिसने भारत के यू पी आई सिस्टम को अपने देश में लागू किया वो कौन सा था? उत्तर नेपाल। ठीक है, चलिए क्वेश्चन, एकीकृत भुगतान इंटरफेस यू पी आई को एन पी सी आई द्वारा लॉन्च किया गया है। ठीक है, नेपाल भारत का यू पी आई सिस्टम प्रणाली अपनाने वाला पहला विदेशी देश होगा। दोनों ही कथन सही हैं, ए और बी दोनों। चलिए अगला क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम National Payment Corporation of India द्वारा एकीकृत भुगतान इंटरफेस किस वर्ष लॉन्च किया गया था? एन पी सी आई ने यू पी आई कब लॉन्च किया? उत्तर आगे कंटेंट में दिखेगा, दो हज़ार सोलह में। ठीक है, यू पी आई क्या है? भारत के डिजिटलीकरण में यू पी आई के योगदान को संक्षेप में लिखिए। यू पी आई क्या है? यह एक पेमेंट इंटरफेस है, एक त्वरित रियल टाइम भुगतान प्रणाली है। रियल टाइम अर्थात तुरंत सेटल होने वाला पेमेंट सिस्टम। यह प्रणाली उपयोगकर्ताओं को अपने बैंक खाते का विवरण दूसरे पक्ष को बताए बिना कई बैंक खातों में रियल टाइम आधार पर धन अंतरण करने की अनुमति देता है। ठीक है, मान लेते हैं आपको ये करंट अफेयर बहुत अच्छा लगा, अब आपको लगा कि सर को चलो पेमेंट कर देते हैं कि लो सर ले लो कुछ रुपए और बढ़िया से एंजॉय करो, तो आप यू पी आई के माध्यम से मुझे पेमेंट कर देंगे। ना तो आपको बैंक डिटेल मैं आप दूंगा, ना आपका बैंक डिटेल मुझे मिलेगा। क्यू आर कोड होगा, आप क्यू आर कोड स्कैन करिए, बिना डिटेल दिए तुरंत आपने पैसे दबाए, अपना कोड डाला, जो भी पिन कोड होगा डाला, खड़ाक से पैसे मेरे खाते में चले आए और मुझे बहुत अच्छा लगा, मज़ा आया ऐसा देखकर। ठीक है, तो ये सिस्टम जो है कि बिना बैंक डिटेल दिए पेमेंट ट्रांसफ़र करना, ये सिस्टम कैसे संभव हो पाया है? यही यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस के द्वारा संभव हो पाया है, जो कि N P I C I N P C I के द्वारा लॉन्च किया गया था दो हज़ार सोलह में। ठीक है, चलिए कुछ और भी एन पी सी आई के द्वारा संचालित किया जाता है, वो क्या क्या है? तो एक तो यू पी आई है, दूसरा नेशनल ऑटोमेटेड क्लियरिंग हाउस है, I am P S है, ए ई पी एस है, बी पी पी एस है, रुपे कार्ड है। ये सारी चीज़ एन पी सी आई के द्वारा संचालित की जाती है। यह एक तरह से आप समझ लीजिए कि भारत में जो डिजिटल पेमेंट सिस्टम है, उसका एक बहुत बड़ा पहलू एन पी सी आई के द्वारा रेगुलेट सुपरविजन किया जाता है। ठीक है, और अभी ये डिजिटल पेमेंट वाला जो भी मुद्दा होगा इकोनॉमी का बहुत इंपॉर्टेंट होगा। ऐसा इसलिए क्योंकि डिजिटल करेंसी लाने की बात हो रही है देश में। जब से बिटकॉइन पूरे विश्व में हाहाकार मचाए रखा है तब से बात ऐसी हो रही थी कि डिजिटल पेमेंट या सॉरी ये वर्चुअल करेंसी, डिजिटल करेंसी भी हमारे देश की होनी चाहिए, सरकार के द्वारा या आर बी आई के द्वारा जारी की गई हो। अब इस पर बजट में भी बात हो गई और जो कि वातावरण बने हुए हैं, जो माहौल बना हुआ है, उससे ऐसा लगता है कि निकटवर्ती भविष्य में भारत का अपना स्वयं का एक डिजिटल करेंसी होगा। It's a matter of time only. चलिए, मूडीज ने भारत की विकास दर के अनुमान को बढ़ाकर नौ पॉइंट पाँच परसेंटेज कर दिया है। प्रश्न पत्र पाँच भाग एक, भारत की अर्थव्यवस्था, टॉपिक मौद्रिक नीति। डायरेक्ट ये रेटिंग एजेंसी की कहानी हमारे सिलेबस पर नहीं है, लेकिन जिस आधार पर ये अनुमान बढ़ाया गया है उसके पीछे कारण जिम्मेदार मौद्रिक नीति है। ठीक है, समझते हैं किस तरह से। मूडीज इन्वेस्टर सर्विस ने भारत की जी डी पी वृद्धि के अनुमान में बदलाव किया है। क्या बदलाव किया है? पहले सात परसेंट बोले थे और अब नौ पॉइंट पाँच परसेंटेज बोला गया है। कब के लिए? वित्तीय वर्ष दो हज़ार बाईस के लिए। ठीक है, ऐसा इन्होंने क्यों किया, बढ़ा क्यों दिए, इनको क्यों लगा कि नहीं इनकी जी डी पी ग्रोथ rate ज़्यादा होगी? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि बजट ने विकास को प्राथमिकता दी है और आर बी आई की मौद्रिक नीति इसका समर्थन करती है। मतलब कि बजट ने कहा है कि हम देश में जी डी पी बढ़ाएंगे और ऐसा होगा कब? जब देश में या रहने वाले लोग डिमांड करेंगे, और ऐसा कब होगा? जब उनकी आय सुनिश्चित होगी। तो बजट ने इस पर प्राथमिकता दी है। ठीक है, अब ये डिमांड और कब बढ़ेगा? जब सस्ते ब्याज दरों पर, जब ब्याज दर कम होंगे उस पर उधार मिलेगा। तो मौद्रिक नीति के माध्यम से ब्याज दर अभी कम रखे गए हैं, जिससे लोग ज़्यादा उधार लें और मार्केट में डिमांड करें और देश की जी डी पी को बढ़ाएं। तो सरकार और आर बी आई ये दोनों ही जी डी पी पर फोकस बनाए हुए हैं, मुद्रास्फीति पर फोकस नहीं है, और इस तरह के फोकस की वजह से नौ पॉइंट पाँच परसेंटेज का ग्रोथ रेट आने का अनुमान है। बेशक मुद्रास्फीति भी बढ़ेगी। चलिए क्वेश्चन, भारत की जी डी पी वृद्धि के अनुमान, अच्छा एक कंसेप्ट इसमें और था कि दो हज़ार तेईस के लिए अभी उन्होंने कोई बदलाव नहीं किया है। दो हज़ार तेईस के लिए अभी उन्होंने यही कहा है कि पाँच पॉइंट पाँच परसेंटेज का ही जी डी पी ग्रोथ रेट होने वाला है। क्वेश्चन पर आते हैं, भारत की जी डी पी वृद्धि के अनुमान के संदर्भ में विभिन्न संस्थाओं द्वारा आंकड़े जारी किए गए हैं, निम्न में से असंगत को चुनिए। ठीक है, आएंगे थोड़ी देर से, पहले इस वाले पार्ट पर चले आते हैं। चालू वित्तीय वर्ष के लिए पूर्व अनुमान सात से बढ़ाकर कितना किया है? तो उत्तर क्या है? नाइन पॉइंट फाइव परसेंटेज। कितना है? Nine point five percentage. चलिए अब ये जो सारी चीज़ें हैं उसे एक बार हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो जब भी ग्रोथ रेट पर बात हो तो महत्वपूर्ण संस्थाओं के द्वारा जो ग्रोथ रेट अनुमान लगाया जाता है वो हमारे exam point of view important रहता है। महत्वपूर्ण संस्थाओं में जैसे कि फिच, इसने आठ पॉइंट चार परसेंटेज का अनुमान लगाया है, आर बी आई ने नौ पॉइंट पाँच परसेंटेज का, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने नौ पॉइंट सात परसेंटेज का और वर्ल्ड बैंक ने आठ पॉइंट तीन परसेंटेज का। I am F ने अपने वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक के द्वारा, ध्यान रखिएगा ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक किसके द्वारा जारी किया जाता है, तो I am F के द्वारा। उसने क्या किया है? Nine percentage. Standard and Poor's, ये भी एक रेटिंग एजेंसी है, इसके द्वारा नाइन पॉइंट फाइव परसेंटेज और गोल्डमैन एंड सेक इसके द्वारा नाइन पॉइंट वन परसेंटेज। ठीक है, तो ये सारे आपको याद रखने हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और सबसे अंतिम टॉपिक पर हम पहुंचते हैं। भारत का विदेशी मुद्रा भंडार छह सौ बत्तीस दशमलव नौ पाँच अरब डॉलर हुआ। क्वेश्चन देखते हैं, विश्व में सर्वाधिक विदेशी मुद्रा भंडार वाले देशों की सूची में भारत का कौन सा स्थान है? ठीक है, on the basis of forex reserve what is the rank of India. ठीक, विश्व में सर्वाधिक विदेशी मुद्रा भंडार वाला देश कौन सा है? तो भारत का रैंक बताना है, जो टॉप पोजीशन पर है उसका नाम बताना है। तो चलिए हम धीरे धीरे उसको समझ लेते हैं। एक क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछूंगा अंतिम में और आप कमेंट सेक्शन पर उसे बताएंगे तो मुझे एकदम दिल से अच्छा लगेगा। चलिए कंटेंट पर हम चलते हैं। अठारह फरवरी दो हज़ार इक्कीस को एक दशमलव दो सात चार बिलियन डॉलर की कमी के साथ छह सौ बत्तीस दशमलव नौ पाँच अरब डॉलर पर पहुंच गया है। विश्व में सर्वाधिक विदेशी मुद्रा भंडार वाले देशों की सूची में भारत चौथे स्थान पर है। कौन से स्थान पर? फोर्थ रैंक पर। और इस सूची में चीन पहले है। ध्यान रखिएगा, हमेशा अमेरिका अमेरिका होता है पहले नंबर पर, लेकिन यहां पर कौन है? चीन। फॉरेक्स रिजर्व में क्या क्या होते हैं? तो सबसे पहले एफ सी ए होता है, फॉरेन करेंसी एसेट। ये कितना है? तो पाँच सौ सड़सठ बिलियन डॉलर। फिर सोना होता है, गोल्ड रिजर्व, ये कितना है? इकचालीस दशमलव पाँच शून्य नौ बिलियन डॉलर। फिर होता है एस डी आर, Special drawing rights. अब कमेंट सेक्शन पर आप ये बताएंगे कि स्पेशल ड्राइंग राइट्स क्या होता है और कितने करेंसी को कितने करेंसी को एस डी आर के अंदर रखा गया है, कितने करेंसी के आधार पर एस डी आर की वैल्यू तय की जाती है। तो पहले तो एस डी आर बताना है, एस डी आर क्या होता है, और ये भी बताना है कि कौन कौन सी करेंसी के आधार पर एस डी आर की वैल्यू डिसाइड की जाती है। ये कमेंट सेक्शन पर आप मुझे बताएंगे। अब इस इन क्वेश्चन का आंसर आप निकाल लेते हैं। तो भारत का रैंक क्या है? फोर्थ रैंक है। और सर्वाधिक विदेशी मुद्रा भंडार रखने वाला देश कौन है? चीन। तो इतना ही टॉपिक हम इसमें डील करेंगे। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये अच्छा लगा होगा। ठीक है, अब आप लोगों से एक निवेदन भी है कि आप कमेंट सेक्शन पर कमेंट करके हमें ऊर्जा दें। आप बताएं कि आपको ये प्रोग्राम, ये सेशन कैसा लगा, और साथ ही साथ ये भी बताएं कि आपको इस प्रोग्राम में और कौन सी चीज़ें चाहिए, आपको लगता है कि इसे भी समाहित करने से ये जो प्रोग्राम है और तर्कसंगत होगा। तो चलिए इसी के साथ इस वीडियो को अब मैं समाप्त करता हूं। अगले वीक में अगले वीडियो के साथ मैं फिर से उपस्थित होऊंगा आपके सामने। तब तक के लिए take care, good bye and thank you.